अगले 24 घंटे में देश का मूड समझ में आ जाना है कि देश के वोटर्स ने किस पर भरोसा जताया है। हालांकि अभी भी देश की तमाम पार्टियों, जिसमें सत्तासीन पार्टी और विपक्षी खेमा, सबको यकीन है कि लोगों ने उन्हीं पर भरोसा किया है, लेकिन exit poll के हिसाब से अगर हम चले तो तैयारियां उसी तरीके से चल रही है। हालांकि विपक्षी पार्टियां अभी तक इस बात को मानने को तैयार नहीं है कि जो exit poll इशारा कर रहा है वही इस देश में सच होने जा रहा है। उनका कहना है कि नहीं, चुनाव परिणाम बिल्कुल इससे अलग होने जा रहा है। ये अखिलेश यादव सहित राहुल गांधी हो, सारे नेता एक सुर में यही बयान दे रहे हैं। लेकिन सत्तासीन पार्टी क्या कर रही है इस वक्त मैं सबसे पहले उस पर फोकस करती हूँ। जेपी नड्डा जो कि बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष है, उनके घर पर एक बड़ी बैठक चल रही है जिसमें अमित शाह की मौजूदगी है, विनोद तावड़े वहां मौजूद है, मनोहर लाल खट्टर वहां मौजूद है। ये संगठन के लिहाज से बड़ी बैठक तो चल रही है, क्योंकि उसके बाद अगर यही सीटों का आंकड़ा रहा जो exit poll कहता है तो दो बड़ी बातें होनी है। चेहरा कौन कौन सा होगा, किस आ, क्या फेरबदल होनी है नई टीम में, और इसके अलावा जो 4 जून को यानी कल जो बीजेपी सेलिब्रेशन की तैयारियां कर रही है उसमें क्या हो सकता है, कार्यकर्ताओं का कितना बड़ा हुजूम होगा, क्योंकि ये इतिहास रचने बीजेपी जा रही है अगर exit poll का अनुमान सही हो तो। अब मैं विपक्षी खेमा की बात करती हूं, उनकी क्या तैयारी है। उनका ये कहना है कि एक तो ये exit poll के जो आंकड़े हैं वो सही नहीं होने जा रहे हैं। उन्होंने चुनाव आयोग से बातचीत भी की है, चुनाव आयोग से शिकायत उन्होंने ये की है जो पहले से एक पैटर्न आता जा रहा है कि बैलेट पेपर की सबसे पहले गिनती होती है, उसके बाद ईवीएम खुलता है, तो उसी पैटर्न को फॉलो किया जाए, ना कि कुछ राज्यों में जो हमने देखा कि बैलेट पेपर की गिनती बाद में हुई और उससे चुनाव परिणाम एकदम बदल गया, जीत हार का फासला या जीत हार का आंकड़ा बिल्कुल चेंज हो गया। तो चुनाव आयोग से शिकायत विपक्षी खेमा की एक ये भी है, इस पर भी उनको फोकस करना है। इस बीच और क्या नया हुआ है, इलेक्शन कमीशन ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें देश की जनता को बधाई दिया कि आप सभी वोटर्स ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया और हमने निष्पक्ष तरीके से चुनाव कराया, क्योंकि सवाल बहुत ज्यादा उठ रहे हैं चुनाव आयोग को लेकर। जम्मू कश्मीर पे बहुत ज्यादा फोकस किया गया क्योंकि जम्मू कश्मीर का जो आंकड़ा, जो मत फीसद रहा है वो संतोषजनक रहा है चुनाव आयोग के हिसाब से। राजनीतिक पार्टियों ने भी इसे हाथों हाथ लिया और देश की जनता ने भी इसे सराहा। 370 अनुच्छेद 370 खत्म होने के बाद वहां पे ऐसे माहौल में चुनाव होना और वोटर्स का खुलकर निकलना बहुत संकेत दे रहा है। लेकिन ठीक 24 घंटे बाद क्या होने जा रहा है, अगर बीजेपी का जो आंकड़ा है exit poll के हिसाब से अगर वही रहता है तो जाहिर सी बात है कि वही टीम रिपीट हो रही है। लेकिन अगर विपक्षी खेमा के पास ये आंकड़ा आ जाता है, कौन चेहरा होगा, क्योंकि उनके तरफ से दावा अभी भी यही किया जा रहा है कि नहीं, ये exit poll का आंकड़ा सच नहीं है, सच ये है कि बहुमत हमारे पास है। दो सौ पचानवे का राहुल गांधी ने दावा किया, उन्होंने कहा कि नहीं 295 सीट्स हमारी आनी है, बहुमत से ज्यादा हमारे पास आंकड़ा आना है। तो अगर उधर यह आंकड़ा जाता भी है तो बहुत कुछ होना बाकी है। लेकिन ठीक 24 घंटे पहले चुनाव परिणाम के आने से पहले सभी पार्टियों के तमाम नेताओं की नींद उड़ी हुई है कि किसके साथ क्या होने जा रहा है, देश के जनता ने किस पर भरोसा जताया है।